हेलो दोस्तों, welcome to flying civic. आज के वीडियो में बात करेंगे when to sell a stock and none other than जो gautam baid Sir ने बताया है अपनी बुक्स के अंदर, उसी के अकॉर्डिंग हम समझेंगे कि किस तरीके से हम किसी स्टॉक को सेल करें या कब हम उस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं। जनरली बाइंग के बारे में सभी बताते हैं कि कब किसी बिजनेस को बाय करना चाहिए, सनराइज सेक्टर के स्टॉक को बाय करना चाहिए एंड अगर उस इंडस्ट्री की ग्रोथ बची हुई है एंड वो एक स्मॉल प्लेयर है, बढ़ने की क्षमता ज़्यादा हो तब उसको बाय करना चाहिए एंड जो मैनेजमेंट है वो अच्छा होना चाहिए। सारी चीज़ें हम देखते हैं कि कब बाय करना चाहिए, लेकिन कब किसी स्टॉक को सेल करना चाहिए इसके बारे में आज के वीडियो में कम्प्लीटली बात करेंगे। Gautam baid Sir की दो बुक हैं, ये फेमस ऑथर है, इनकी जो ये इंटरनेशनल बेस्ट सेलर बुक है the joys of compounding, इसको मैंने पढ़ा है एंड ये इनकी बुक है the making of a value investor, ये अभी रिलीज़ हुई है अराउंड चार पाँच दिन पहले ही, तो इसको अभी तक मैंने पढ़ा नहीं है, तो ये आने वाला टाइम में मैं इसको रीड करूँगा। तो जॉयज ऑफ कंपाउंडिंग जो इनकी बुक है वो काफ़ी शानदार है, आप सबको पढ़नी चाहिए। एंड जो ये नेक्स्ट बुक है ये, ये पढ़ने के बाद इसका भी मैं आपको आपके साथ रिव्यू ज़रूर शेयर करूंगा। अब Gautam baid Sir ने जिन जिन पॉइंट्स पे उन्होंने बताया कि मैं कब किसी बिजनेस को सेल करने के बारे में सोचता हूं, तो सबसे पहला उन्होंने बताया कि when its terminal value comes into question. जब किसी बिजनेस की जो टर्मिनल वैल्यू होती है वो क्वेश्चन मार्क पे आ जाए तब किसी पर्टिकुलर स्टॉक को सेल करने के बारे में हमें सोचना चाहिए। तो टर्मिनल वैल्यू यानी कि किसी भी बिजनेस का जो इंट्रिंसिक वैल्यू होती है उसका 70 से 80% भाग जो, जो है उसकी टर्मिनल वैल्यू के अंदर होता है। तो आप देखेंगे कि इंट्रिंसिक वैल्यू का 70 से 80% भाग टर्मिनल वैल्यू में छुपा होता है। तो जैसे टर्मिनल वैल्यू जो होती है किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक की वो फ्यूचर वैल्यू होती है। जैसे कि अगर जैसे मैं आपको बोलूं कि आगे आने वाले टाइम में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसका ज़माना बहुत तरीके से बढ़ने वाला है एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है इस तरीके से काम करती है कि जो कोई अकाउंटेंट एक काम को 30 दिन में करता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हम उस काम को ओनली कुछ घंटों में कर सकते हैं एंड जो अकाउंटेंट काम कर सक करता है उसकी एक्यूरेसी अराउंड 95% होती है। तो एआई की जो एक्यूरेसी है वो 99 टू 100% होती है। तो इस तरीके से अगर आपको एआई के बारे में आप पढ़ेंगे तो, तो एआई से रिलेटेड जो स्टॉक है उनकी टर्मिनल वैल्यू आपके दिमाग में ऑलरेडी इंक्रीज हो जाएगी। तो इसी तरीके से सारे बिजनेस चलते हैं। तो किसी भी बिजनेस की टर्मिनल वैल्यू क्वेश्चन में आ जाए तो आपको उसे सेल करने के बारे में सोचना चाहिए। इसका एग्जाम्पल भी उन्होंने बताया कि जैसे अभी जो ईवी के स्टॉक्स है वो बहुत तरीके से चलने वाले हैं, तो जो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उनकी ग्रोथ अच्छी दिख सकती है। तो वो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो है फाइनल बैटरी बनाती है एंड जो ऑटो कंपनीज है जैसे महिंद्रा है, टाटा है या मारुति है, उनको सेल करती है। लेकिन अगर जो ये ऑटो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है ये सोचे कि इसमें जो ईवी का जो व्हीकल होता है उसमें सबसे ज़्यादा कॉस्ट बैटरी की होती है, तो क्यों ना बैटरी हम इन हाउस ही बना लें। तो अगर वो इस तरीके का डिसीजन लेते हैं एंड बैटरी इन हाउस बनाने लग जाते हैं तो जो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की जो लिस्टेड कंपनी है जैसे एक्साइड है, हमारा राजा है, उनकी टर्मिनल वैल्यू जो है वो क्वेश्चन मार्क में आ जाएगी एंड जो विद इन पॉइंट ऑफ टाइम उनका स्टॉक में गिरावट भी चालू हो सकती है अगर इस तरीके के आपको पॉइंट देखने को मिले तो। इस तरीके से जब किसी भी कंपनी की जो टर्मिनल वैल्यू क्वेश्चन में आए तो उस बिजनेस को आप सेल करने के बारे में सोच सकते हैं। सेकंड, gautam baid Sir ने बताया कि जो ग्रॉस कैपिटल मिस एलोकेशन, यानी कि ए, कोई भी कंपनी जो ग्रॉस कैपिटल है यानी कि एक साइजेबल अमाउंट ऑफ कैपिटल को मिस एलोकेट करती है, यानी कि किसी ऐसे बिजनेस में लगाती है जो कम रिटर्न ऑन कैपिटल जनरेट करता हो या ऐसी जगह लगाती हो जहां से शेयर होल्डर की जो मनी है वो एक तरीके से डिस्ट्रॉइंग होती हो। इस तरीके से अगर कोई भी प्रमोटर ऐसा डिसीजन लेता है कि हमने जैसे किसी कंपनी में बिजनेस की इन्वेस्ट किया, वो अपने पर्टिकुलर बिजनेस से हट के किसी ऐसे बिजनेस में काम करती है या ऐसे बिजनेस में अपने पैसे लगाती है तो जो कि कम रिटर्न जनरेट करता हो, तो हमें उसे सेल करने के बारे में सोचना चाहिए। यहाँ उन्होंने बताया कि हमें ध्यान रखना चाहिए कि जब कोई कंपनी अपने जो ग्रॉस ब्लॉक है उससे आधे से भी ज़्यादा की कैपिटल अगर लगाए तब हम उसे मिस एलोकेशन मानेंगे। छोटे साइज की अगर कैपिटल इधर उधर मिस एलोकेट होती है तो उस पर हम इतना गौर नहीं करते हैं। थर्ड, उन्होंने बताया कि जो मैनेजमेंट है वो अगर लैक ऑफ इंटीग्रिटी शो करे तो एक बहुत ही प्रॉपर रेड फ्लैग होता है जहां हम किसी भी स्टॉक को सेल करने के बारे में सोच सकते हैं। उसमें उन्होंने चेकलिस्ट भी बताई कि जैसे ऑडिटर की जो फीस होती है वो कंपनी के रेवेन्यू ग्रोथ से भी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है तो वो एक डेफिनेटली रेड फ्लैग होता है। उसके अलावा कि promoter using minority share holder money to build lavish corporate offices for himself, यानी कि अगर प्रमोटर ऐसे ऑफिसेज बनाए, कॉर्पोरेट ऑफिसेज बनाए जो बहुत ही भव्य और शानदार हो अपने लिए और यूज़ करे जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर की मनी है उसको, तो वो चीज़ भी सही नहीं देखी जाती। वेल्थ शेयरिंग से रिलेटेड उन्होंने बताया कि अगर डिविडेंड एंड शेयर बायबैक समय समय पर करता रहे तो वो अच्छा साइन है, अगर ऐसी चीज़ें नहीं करता है तो वो एक रेड फ्लैग के रूप में आप देख सकते हैं। सिग्निफिकेंट रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन अगर होते हैं तो वो भी एक रेड फ्लैग होते हैं। छोटे मोटे ट्रांजैक्शन चलते हैं जो कि, लेकिन अगर उनके साइज बहुत बड़े हो तो वो एक रेड फ्लैग साबित हो सकता है। इसके अलावा प्रमोटर का कोई ऐसा बिजनेस हो जो कि प्राइवेट बिजनेस हो एंड वो सेम उसी एंटिटी में काम करता हो जिसमें उसकी लिस्टेड एंटिटी काम करती है, यानी कि जिस सेकेंडरी मार्केट लिस्टेड स्टॉक के अंदर हमने पैसे कम लगाए हैं उसी सेम तरीके का बिजनेस प्रमोटर का एक प्राइवेट बिजनेस और है, तो वहां पे एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है एंड ऐसी कंपनीज में हमें सेल करने के बारे में सोचना चाहिए।
उसके अलावा हम एम्प्लॉयज़ का फीडबैक भी ले सकते हैं। तो इन सारी चेकलिस्ट के बाद उन्होंने बताया कि जैसे कि कोई भी कंपनी परफेक्ट नहीं होती है, इन सारी चीज़ों में से अगर एक आधा कोई पॉइंट इधर उधर होगा तभी वो कंपनी आपको सस्ती वैल्यूएशन पे अवेलेबल होगी। सारे पॉइंट्स भी अच्छे हो एंड कंपनी भी आपको सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो किसी किसी पॉइंट पे हम कॉम्प्रोमाइज़ करके भी चल सकते हैं। फोर्थ, उन्होंने बताया कि अगर कोई ऐसा बिजनेस उन्हें मिले जो कि करंट जिसमें उन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है उससे फार बेटर अपॉर्चुनिटी हो एंड उन्हें कैश की ज़रूरत हो, तो ऐसे केस में भी वो अपने जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है उसको सेल करने के बारे में सोचते हैं। तो ये चार पॉइंट बेसिकली उन्होंने बताया कि कब किसी स्टॉक को सेल करना चाहिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।